नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत है आज की कार्यपत्रक सत्तावन में। आज हम ठोसों के संयोजन का पृष्ठीय क्षेत्रफल सीखेंगे। आप याद कीजिएगा विभिन्न क्षेत्रफल जो आपने याद किए थे, घनाभ के, घन के, बेलन के, शंकु के, अर्धगोले के, इन सब के सूत्र क्या होते हैं, इनको ध्यान कीजिए कि घनाभ का क्या होता था, सिक्स एल स्क्वायर ये होता था घन का, घनाभ का होता था आपका two L B plus B H plus H L. इसी प्रकार बेलन का होता था टू पाई आर एच, शंकु का होता था पाई आर एल और अर्धगोले का होता था टू पाई आर स्क्वायर. ये आपको याद रहने चाहिए, इन सभी सूत्रों को आपको अच्छे से याद रखना है। अच्छा, इसके बाद आपको ये देखना है कुछ ठोस ऐसे होते हैं जहाँ पर दो तरह के ठोस मिला दिए जाते हैं। आकृतियाँ जैसे आप ये देख रहे हो, यहाँ पे कोन है, इसके ऊपर अर्धगोला है। ये आप देख रहे हो एक हट बनी हुई है, झोपड़ी, इसमें नीचे बेलन है, ऊपर एक शंकु है। इस प्रकार से हम अनेक आकृतियाँ देखते हैं जहाँ पे फलक और आधार उनका दो चीज़ों का जुड़ा हुआ होता है और ठोसों का संयोजन रहता है। तो इनका पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए हम ये देख लेते हैं कि कौन सा फलक और आधार ढके हुए हैं, उनको छोड़ के बाकियों का हम क्षेत्रफल ज्ञात कर लेते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए एक बर्तन है जो खोखला है, अर्धगोले के आकार का है, तो एक खोखला है, अर्धगोला है इसमें नीचे और ऊपर इसमें है एक खोखला बेलन अध्यारोपित है, यानी अर्धगोले के ऊपर जो कि खोखला है उसके ऊपर एक बेलन अध्यारोपित है। अर्धगोले का व्यास आपको चौदह दे रखा है, तो चौदह का आधा होगा सात, इसका त्रिज्या। अर्धगोले का जो व्यास है वही व्यास बेलन का भी रहेगा, तो बेलन की भी त्रिज्या सात हुई, इसकी भी त्रिज्या सात हुई, अर्धगोले की भी। अच्छा, अब इसकी बर्तन की कुल ऊंचाई तेरह दे रखी है, ये ऊंचाई कुल है यानी बेलन जमा अर्धगोला। तो अर्धगोले की त्रिज्या अगर घटा दोगे तो बेलन की ऊंचाई आ जाएगी छः, यानी अर्धगोले की त्रिज्या आपको सात दिया, अर्धगोले का व्यास ये दिया है, बेलन की कुल ऊंचाई तेरह है, उसमें से बेलन के भाग की ऊंचाई निकालने के लिए हम तेरह में से सात घटाएंगे, छः आ जाएगा। तो बेलन भाग की त्रिज्या होगी सात, यानी बेलन का आपको त्रिज्या भी पता चल गया सात और ऊंचाई भी पता चल गई छः। तो बेलन का जो क्षेत्रफल होता है आप टू पाई आर एच से निकाल सकते हो, टू पाई आर की वैल्यू सात और एच की वैल्यू छः। इसी प्रकार जब आपको निकालना हो क्षेत्रफल इसका अर्धगोले का, तो यहाँ पे आर की वैल्यू एच आपके पास सात है, तो आप इसको हल करेंगे तो ये आपको सॉल्व हो जाएगा। हम इसे देखते हैं, जैसे यहाँ पे हुआ बर्तन का आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालने के लिए बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल जोड़ोगे जमा अर्धगोले को जोड़ोगे, तो बेलन का सूत्र होता है टू पाई आर एच, अर्धगोले का होता है टू पाई आर स्क्वायर. हमने टू पाई आर कॉमन निकाल दिया, टू पाई आर दोनों में है तो टू पाई आर कॉमन निकाल दिया, टू पाई की वैल्यू बाईस बटा सात, आर की वैल्यू सात और छः जमा सात अंदर कर दिया। ये सात तो सात कटेगा तो चवालीस और छः जमा सात अंदर आ गया, इसको हल करके ये आपका उत्तर आ गया।
ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर लकड़ी के ठोस बेलन के प्रत्येक सिरे पर एक अर्धगोला खोदकर निकालते हुए एक वस्तु बनाई गई है। ये लकड़ी का एक बेलन है, इसमें से इसके दोनों सिरे पर, यानी इस सिरे पे इस सिरे पे एक अर्धगोले को खोद कर निकाला गया है, इसको बाहर निकाल दिया। अब ये एक, एक वस्तु बन गई है। इसमें बेलन की ऊंचाई दस दे रखी है और आधार की त्रिज्या आपको दे रखी है, आ, ये दे रखी है आधार की त्रिज्या तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर आधार की त्रिज्या, तो जो इधर की त्रिज्या है वही ऊपर की त्रिज्या है। ठीक है, आपको इस वस्तु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। तो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालने के लिए एक तो आप बेलन का क्षेत्रफल लेंगे और आप इन अर्धगोलों का क्षेत्रफल लोगे। अर्धगोले का क्षेत्रफल इसमें जोड़ोगे, क्योंकि ये था आपका लकड़ी का बना हुआ, उसमें से एक खोद के बाहर निकाल दिया तो एक क्षेत्रफल आपका ये रहेगा। इसमें पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल आप इसका ले लोगे बेलन का। ठीक है, बेलन का फॉर्मूला क्या रहता है, टू पाई आर एच, और उसमें फिर अब ये दो अर्धगोले हैं तो दो अर्धगोलों का क्षेत्रफल आप अर्धगोला जो ऊपर वाला और नीचे वाला दोनों को लोगे तो दो गुना टू पाई आर स्क्वायर आपका रहेगा, क्योंकि अर्धगोले का रहता है टू पाई आर स्क्वायर, तो दो है तो two into two pi R H, और टू पाई आर एच है आपका बेलन का। तो अब आप ये देखो बेलन की ऊंचाई आपको पता है दस, त्रिज्या आपको पता है तीन पॉइंट पाँच, ये आप सॉल्व कर सकते हो। यहाँ पे त्रिज्या पता है तीन पॉइंट पाँच आप हल कर सकते हो। जब आप इन दोनों को जोड़ोगे, हम इकट्ठा लेके चलेंगे तो टू पाई को हम कॉमन करके भी निकाल सकते हैं। ठीक है, हमने यहाँ पर इसको हल किया, दो गुना तीन पॉइंट पाँच गुना दस ये हमने करा, plus two into two into pi, यहाँ पे पाई की वैल्यू छोड़ रखी है इन्होंने, आप इसको खुद हल कर लीजिए। Two into twenty two by seven है, इंटू are की वैल्यू थ्री पॉइंट फाइव है और एच की वैल्यू दस है, ये two into two into pi और आर की वैल्यू तीन पॉइंट पाँच इंटू तीन पॉइंट पाँच। ठीक है, सो यहाँ पर, यहाँ पे पाई मिसिंग था लेकिन इस पाई को यहाँ लगा दिया है। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो इसके साथ एक पाई और आ जाएगा, पाई छोड़ा है इन्होंने बस। फिर इस पाई को उन्होंने नेक्स्ट स्टेप में ले लिया, इन सबको गुना करा तो सत्तर आएगा, सत्तर पाई, ये पाई है, इसको हल करके आपके पास ये आया, दोनों को जोड़ दिया और अब पाई की वैल्यू डाली, पाई के लास्ट में वैल्यू डाली है। तो यहाँ पे मिस्टेक बच्चों की ये होती है कि इन क्षेत्रफलों को वो जोड़ते नहीं है, वो घटा देते हैं कि काट काट के बाहर निकाला तो घटा देना है। यहाँ पर आप उतना, आपने देखना लकड़ी की चीज़ थी उसको खोखला करके बाहर निकाला तो अब क्षेत्रफल इसमें बन गया है, तो वो आपको जोड़ना होगा, घटाना नहीं होगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखो ये भी बहुत अच्छा प्रश्न है। एक घनाकार ब्लॉक है, इसके ऊपर एक अर्धगोला रखा गया है, अर्धगोले का अधिकतम व्यास कितना हो सकता है, इस प्रकार बने ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इस उदाहरण में भुजा सात सेंटीमीटर वाला घनाकार ब्लॉक है, तो सब जगह सात है, तो इसका तो आप क्षेत्रफल आराम से निकाल सकते हो। फॉर्मूला क्या रहता है घन का, इससे एल की वैल्यू सात डाल दोगे यहाँ पे, ये निकल जाएगा। इसके ऊपर एक अर्धगोला रखा है, अर्धगोले का अधिकतम व्यास कितना हो सकता है, क्वेश्चन तो ये पूछ रहा है। अधिकतम व्यास उतना ही हो सकता है जो एक इसकी, इसकी जो एक साइड है उतने के बराबर हो सकता है, इसकी भुजा के बराबर। तो अधिकतम व्यास इसका सात हो सकता है। तो व्यास अगर सात होगा तो त्रिज्या सात का आधा, सात बटा दो, सात बटा दो रहेगी अर्धगोले की त्रिज्या, अर्धगोले का अधिकतम व्यास, अर्धगोले की त्रिज्या, ठीक है। अब आपको निकालना है इस ठोस का क्षेत्रफल निकालें, तो अब ठोस का क्षेत्रफल निकलेगा, घनाकार ब्लॉक का क्षेत्रफल लो जो इस सूत्र से है, प्लस अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल लो जो कि टू पाई आर स्क्वायर होता है, और अर्धगोले से ढके वृत्त का क्षेत्रफल उसमें से घटा दो, क्योंकि बीच वाला हिस्सा जो है जो ढका गया उसको हटा दिया। तो अब ये टू पाई आर स्क्वायर में से पाई आर स्क्वायर हट जाएगा, तो ये प्लस पाई आर स्क्वायर आएगा। यहाँ पे इसको हल करोगे सिक्स सेवन का घन वर्ग, सिक्स सेवन का स्क्वायर ऐसे हो जाएगा, ठीक है। और प्लस पाई आर स्क्वायर है आपके पास, क्योंकि ये दोनों घट के इसका पाई आर स्क्वायर आ गया। तो ये तुम्हारा हल हो जाएगा, सिक्स इंटू फोर्टी नाइन रहेगा इधर, इधर रहेगा बाईस बटा सात गुना सात बटा दो गुना सात बटा दो। इसको हल कर दोगे, सात को सात से काटा, दो को ग्यारह से काटा, इस तरीके से आप इस प्रश्न को हल कर दोगे, ये आपके पास ये कुल उत्तर आ जाएगा। मैं मान रही हूँ कि उत्तर ठीक होगा, कैलकुलेशंस करेक्ट होंगी। Let's move to the next question. तो ये क्वेश्चन अच्छा था ना, कितना व्यास हो सकता है इसका क्षेत्रफल। अब इसमें ये मिस्टेक होती है बच्चे कि ये माइनस पाई आर स्क्वायर नहीं करते, ये वाली गड़बड़ कर देते, इन दोनों को कर देते, ये रह जाता है स्टेप। नेक्स्ट देखो, अच्छा अब हमारे खुद के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए। दो घन हैं जिनमें से प्रत्येक का आयतन इतना दिया है, दो घन जिसमें से प्रत्येक का आयतन इतना दिया है, इनको मिलाकर, फलकों को मिलाकर एक ठोस बनाया जाता है, इससे प्राप्त घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालें। ये क्वेश्चन है। दो घनों को जोड़कर घन का आयतन दिया गया है, तो सिर्फ हमारे पास घन का आयतन और कुछ नहीं है। अब इससे घनाभ का क्षेत्रफल निकालना है। घनाभ का सूत्र आपको पता ही है, two L B plus B H plus H L, ये आपको रखना है। तो अब आपको एल बी एच कितना है ये पता चलेगा तभी आप कर सकते हो। आपके पास है दो घन को जोड़ा गया है, तो अब हम यहाँ देखते हैं, देखो ये तुम्हारे सारे सूत्र हैं, सारे हमने ये देखो ये पूरे सूत्र हैं जो लास्ट worksheet में भी आपको दिया गया था, ये इनके इनका इस्तेमाल हो रहा है घनाभ का, ठीक है। देख लीजिए आप एक बार, ठीक है। ये अर्धगोले का, अर्धगोले का भी इस्तेमाल हुआ है ना, टू पाई आर स्क्वायर. और अभी जो क्वेश्चन कर रहे हैं उसमें घनाभ का इस्तेमाल हो रहा है, तो आपको ये two L B plus B H plus H L ये लगाना है। तो आप देखो यहाँ पर दो घन हैं, इनको हमने जोड़ा, देखो ये घन आपके अलग थे, जब हम इनको ऐसे जोड़ देंगे तो अब क्या हो गया, आप देख रहे हो इसकी लंबाई में उसमें फ़र्क आ जाएगा। लंबाई इसकी चार जमा चार आठ हो जाएगी, चौड़ाई उतनी ही रहेगी और ऊंचाई उतनी ही रहेगी, चार चार, ये आठ हो जाएगी। तो अगर आपको आयतन दिया, अब आप ये देखोगे चार कहाँ से निकला, चार ऐसे निकला, आयतन आपको चौंसठ दिया गया, तो ए क्यूब आयतन होता है, सिक्सटी फोर सेंटीमीटर क्यूब से आया। देखो ये तुम्हारा, ये देखो इसका आयतन क्या होता है, आयतन दे रखा ना ये ए क्यूब, ये ए क्यूब है सूत्र में। तो अब इससे आपने ये हल किया, ए क्यूब अगर सिक्सटी फोर है, ए का घन इतना है, तो ये ए क्या होगा, इसका घनमूल निकालो। तो चार को तीन बार गुना करने पर चार गुना चार गुना चार करके आपका चौंसठ आता है, ठीक है। सो उस हिसाब से आप इसको निकाल दोगे, ए चार यानी इसकी एक भुजा चार है, तो लंबाई हो गई आठ, चौड़ाई हो गई चार, ऊंचाई हो गई चार। अब दो घनों को जोड़ने से घनाभ का निर्माण होता है, जिनकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई इस प्रकार होगी। लंबाई होगी चार जमा चार आठ सेंटीमीटर, चौड़ाई होगी चार सेंटीमीटर, ऊंचाई होगी चार सेंटीमीटर। अब आप इसका वो निकाल दो क्षेत्रफल, घनाभ का two L B plus B H plus H L, L की जगह आठ डालना है, बी की जगह चार, बी की जगह चार, एच की जगह चार, यहाँ एच की जगह चार, एल की जगह आठ। फिर इनको गुना कर दो, सबको आपस में गुना कर दो और फिर जमा करो। तो पहले गुना और फिर जमा, तो हमने सबको गुना किया, यहाँ जमा किया, फिर ये जो उत्तर आया अस्सी आएगा, उसको दो से गुना करोगे एक सौ साठ सेंटीमीटर क्यूब हमारा क्या निकाला है हमने, क्षेत्रफल, हमें घनाभ का क्षेत्रफल निकाला है, तो ये आपका सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा, ठीक है। ये प्रश्न आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक आकृति में दर्शाया गया ब्लॉक दो ठोसों से मिलकर बना है। ये दो ठोस से मिलकर आपका एक बना है, इसमें से एक घन है और एक अर्धगोला है। ये नीचे एक घन है, ऊपर एक अर्धगोला है। ब्लॉक का आधार है पाँच सेंटीमीटर, यहाँ पे नीचे पाँच सेंटीमीटर दिया है, तो ब्लॉक का आधार दे रखा है, इसके ऊपर आपने ये एक अर्धगोला रख दिया जिसके व्यास दे रखा है। क्वेश्चन है इस ब्लॉक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालें। तो ये प्रश्न तो अभी हमने करा था, आप घन का क्षेत्रफल निकाल लो, इसका वर्ग, ये जो आपका घन है इसका क्षेत्रफल आप निकाल सकते हो सिक्स एल स्क्वायर से। फिर अर्धगोले का क्षेत्रफल निकाल दो टू पाई आर स्क्वायर से, और बीच वाला जो है पाई आर स्क्वायर उसको घटा दो। अब यहाँ पे जो ये व्यास दे रखा है उसको आधा करके हम त्रिज्या निकालेंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हो सेकंड क्वेश्चन के अंदर घन का क्षेत्रफल हम निकाल सकते हैं सिक्स ए स्क्वायर से, ए यहाँ पे पाँच दे रखी है, तो छः गुना पच्चीस करके एक सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया। तो अब यहाँ पर आपने जो देखा अर्धगोला उसका व्यास दे रखा है चार पॉइंट दो सेंटीमीटर, तो उसका आधा करके दो पॉइंट एक सेंटीमीटर त्रिज्या आ गई, ठीक है। अब आप क्या करोगे, वस्तु का क्षेत्रफल निकालना है तो घन का क्षेत्रफल जमा अर्धगोले का क्षेत्रफल घटा अर्धगोले के आधार का क्षेत्रफल, तो six L square plus two pi R square minus pi R square, इन दोनों को घटा दो, पाई आर स्क्वायर आ गया। सिक्स एल स्क्वायर अभी हल किया था हमने, एक सौ पचास जो आया था, ठीक है, अब यहाँ पे पाई की वैल्यू बाईस बटा सात, आर की वैल्यू चार पॉइंट दो का आधा, जो यहाँ पे हमने निकाला था आर दो पॉइंट एक। ठीक है, इसकी वैल्यू यहाँ डाल दी, इसको सात या इक्कीस ज़ीरो पॉइंट तीन पे कटेगा, इसको पूरे को हल किया, ये आया एक सौ पचास में ये जोड़ा, एक सौ तिरसठ पॉइंट आठ छः सेंटीमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल आ गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मयंक ने अपने बगीचे में खोखले बर्तन जैसा एक पक्षी स्नानागार बनाया। ये मयंक ने बनाया, खोखला बर्तन है, पक्षी स्नानागार है, जिसके एक सिरे पर अर्धगोला बर्तन रखा है, यहाँ पे अर्धगोला बर्तन रखा है। बेलन की ऊंचाई दे रखी है one point five four five metre और बेलन की त्रिज्या दे रखी है। तो ऊंचाई और त्रिज्या दे रखी है, आपको पक्षी स्नानागार का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। तो आप देख सकते हो इसमें बेलन का क्षेत्रफल जमा अर्धगोले का क्षेत्रफल रहेगा आपका, तब हम इस प्रश्न को कर पाएंगे। तो इस प्रश्न को करने के लिए हमने माना अर्धगोले की त्रिज्या और बेलन की त्रिज्या आर, जो कि आर है वो तीस हो जाएगी दोनों जगह, बेलन की त्रिज्या और अर्धगोले की त्रिज्या। और बेल खोखले बेलन की ऊंचाई हम एच मान लेते हैं कि ये ऊंचाई, तो अब यहाँ पे एच तुम्हारी 1.45 मीटर है, उसको आ, उसका आप सेंटीमीटर में चेंज कर दो क्योंकि त्रिज्या भी आपको सेंटीमीटर में दिया है, तो उसको 100 से गुना करके 145 सेंटीमीटर आ गया। अब पक्षी स्नानागार का क्षेत्रफल होगा बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल जमा अर्धगोले का क्षेत्रफल, ये आपको देखना है। बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है टू पाई आर एच, अर्धगोले का होता है two pi r square. Two pi r को कॉमन निकाल दो, अंदर रह गया एच प्लस आर, तो two into twenty two by seven into तीस, आर की वैल्यू, एच की वैल्यू वन फोर्टी फाइव, are की तीस, इन दोनों को जमा किया एक सौ पचहत्तर, यहाँ पे कुछ कट नहीं रहा, इन दोनों को गुना किया है, उसके बाद सात के पाड़े से ये कट जाएगा आपका, तो ये आपके पास नंबर आ जाएगा। इन दो इन सबको गुना किया, तैंतीस हज़ार सेंटीमीटर वर्ग आ गया। ठीक है, अब इसको मीटर में चेंज कर सकते हो तुम, इसको दस हज़ार से भाग करके, क्योंकि जो एक मीटर होता है वो सौ सेंटीमीटर के बराबर होता है। तो जब आप इसको परिवर्तित करना चाहते हो सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर स्क्वायर को, तो यहाँ जब स्क्वायर करोगे तो ये दस हज़ार आ जाएगा। जब इस तरफ वर्ग करोगे और इस तरफ भी वर्ग करोगे तो ये सौ गुना सौ ऐसे हो जाता है, ऐसे करके। ठीक है, तो ये तुम्हारा टेन थाउजेंड, दस हज़ार से भाग कर दिया, तो एक दो तीन चार ज़ीरो के बाद ही एक दो तीन चार है ना, चार ज़ीरो के बाद दशमलव लग दिया, हमने इसको भाग करा है, ये भाग का निशान है। तो इस तरीके से ये प्रश्न हो गया। कहीं पर मैंने कोई यूनिट में गड़बड़ कर दी हो तो ये देख लो, क्षेत्रफल हर जगह मीटर स्क्वायर डाला है, कई बार मिस्टेक में, क्योंकि यहाँ पे कई जगह वॉल्यूम चल रहा है, आपका आयतन चल रहा है, कभी क्षेत्रफल चल रहा है। ठीक है, सो सारे ही क्वेश्चंस बहुत अच्छे थे बच्चों, काफ़ी काम कर लिया। नेक्स्ट worksheet में हम फिर मिलते हैं, कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा। ठीक है, और कैलकुलेशंस यहाँ पर मैंने वर्कशीट्स की इस जगह पर देखी नहीं है, मैं मान रही हूँ कि ये सब ठीक ही होगा, आप देख लीजिएगा। मेन मेन क्वेश्चंस मैंने हल कर दिए हैं, स्टेप्स आपको समझा दिए। ठीक है बच्चों, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।